Hello dear students, welcome back to our channel बच्छो लास्ट लेक्चर में हमने हमारा चाप्टर 3 जो है वो कम्प्लीट कर दिया है Concept of Disparity Part 2 Foundation Course बच्छो बच्छो यह एक सब्जेक्ट ऐसा है जो इन सारी स्ट्रीम के लिए कॉमन है बच्छो हमने एक लेक्चर मैंने आपके लिए अरड़ी बनाया है जिसके अंदर मैंने पेपर पैटर्न आपको समझाया है तो प्लीज जाकर एक बर चेक कर लेना उसकी भी लिंक हमारे डिस्रिप्शन बॉक्स में है प्रिवियर्ज लेक्चर आप जाकर चेक कर लोगे तो आपको काफी अच्छे समझ में आएगा चाप्टर 1, 2, 3 फोथ चाप्टर जो है हमारा इंडियन कॉंस्टिटूशन जो कि भारत के समविधान के ऊपर है जिनको पूरी एक टीम ने बनाया है डॉक्टर बाबत साहिब आमिटकर और इनके साथ इनकी पूरी एक टीम है जिसने मिलकर बच्चो कॉंस्टिटूशन को हमारे समविधान को बनाया है जिसके अंदर बहुत सारे आर्टिकल्स है रूल्स और रेगुलेशन है लॉज बने हुए है जो हमको हर एक चीज के लिए जो हमारा कानून किस तरीके से काम करता है वो उसके अंदर मेंशन है तो बेसिकली आसान नहीं एक देश को जब हमको चलाना होता है और उनके हर एक कम्यूनिटी के जहार डाइवरसिटी होती है जैसे हमारी कंट्री में डाइवरसिटी है माइनॉरिटी भी है मिजॉरिटी भी है अलग-अलग रिलीजिन और कल्चर के लोग है तो बच्चों ऐसे देश को चलाना विलकुल भी आसान नहीं रहता है क्योंकि यहां पर लोगों का सपोर्ट होना ज़रूरी है आप लोगों ने अपने टेक्सबूक्स में अकसर देखा होगा प्रियांबल ऑफ दे कॉंस्टीशन जो है वो दिया रहता है आपके थर्टीन से तो जो टेक्सबूक्स आती उसके नहीं होता है फंतमेंटल डूटी क्या है हमारी कॉंस्टीशन के लिए देश के तरफ हमारे पर कफीच ओप carbono हर्मानी कुछ ऐसे ठापिक है काफी आछे टापिक्स सपहरे पर हम लोग काफी चीजह को समझ सकते है बैसिक सबिटीशन और हमारा जो सबीधान है इसके basic features किया है सबसे जादा लेंदी constitution जो है बच्चों वो हमारे इंडिया का ही constitution है अलग-अलग countries के constitution को refer किया गया है जब हमको हमारे country में constitution बनाना था लाना था उसको तो अलग-अलग country के constitution को refer किया गया है हमारे जो constitution है पूरे वर्ड में सबसे जादा उसको लेंदी constitution बुलाए जाता है क्योंकि इतने number of articles है क्योंकि जहां लोग जादा होगे diversity जादा होगी तो कही न कहीं वो constitution भी क्या होगा काफी जादा लेंदी होगा तो बच्चों आओ हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे constitution से related सबसे पहले constitution of India में सबसे पहले बच्चों अगर आपने इस image को देखा होगा पहले भी तो preamble जो है वो दिया होता है इस तरीके से preamble होता है जहां पर हम लोग जैसे एक speech देते हैं या एक pledge ले रहे होते हैं we the people of India बच्चों यहाद रखना यहाँ पर आई नहीं आता है यहाँ पर वी होता है क्योंकि इंडिया जो है उसकी जो unity है वो वी पर बनती है आई पर कभी नहीं बनेगी तो we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizen justice social economic and political liberty of thought expression belief faith and worship equality of status and of opportunity and to promote among them all fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation in our constituent assembly this 26th day of November 1949 do hereby adopt enact and give to ourselves this constitution बच्चों ये चीज़ को मैंने highlight इसलिए किया है क्योंकि ये वो दिन है जब हमारा constitution बना था that means 26th of November 1949 को हमारा Indian constitution जो है वो फॉर्म किया गया है अब मैंने preamble जो है वो आपके सामने पढ़ तो लिया है लेकिन preamble को समझना भी बहुत ज़रूरी है कि एक एक word के meaning जो इसके अंदर दिये हुए है वो क्या है मैं फिर से repeat करूंगी बच्चों we the people of India होता है जो की bold में दिया हुआ है इंडिया जो है वो वी से बना है आई से नहीं बना है तो जब भी हम इस constitution को अडॉप्ट कर रहे है तो हम अडॉप्ट कर रहे है मैं adopt कर रहे हूँ नहीं बोल सकती हम adopt कर रहे हमारी country के बिहाफ पर बोल रहे हमारी country ने इंडिया ने क्या किया इस constitution को adopt कर लिया है स्टार्ट करते हमारे preamble to the constitution से preamble का मतलब क्या होता है जो अभी अभी हमने देखा है उसको एक introductory note बोला जाता है constitution का एक introduction जो होता है जो दिया गया है introductory note के तुरू उसको हम बोलते है preamble now it reflects the minds of the framers of the constitution framers का मतलब जिनोंने constitution बनाया है frame किया है तो वो होता है framers तो introductory note हमको क्या बताता है किसके mind के बारे में बताता है framers के जिनोंने constitution को frame किया है their thoughts and ideals उन्होंने क्या चीजों को सोच कर समझ कर हमारे constitution को बनाया है it is regarded as the soul of the constitution तो preamble जो है उसको क्या बोला जाता है constitution का soul बोला जाता है it highlights important principles in the constitution तो basically constitution के अंदर जो हमारे important principles उसको क्या करता है highlight करता है जैसे किसी भी इंसान के शरेर में आत्मा का होना जरूरी है उसी तरीके से हमारा जो constitution बनाया है उसके अंदर preamble का होना जरूरी है तो that is the reason preamble is known to be the soul of the constitution अब हम स्टार्ट करेंगे जो हमने अभी introductory note पढ़ा है बच्चो उसका जो text है preamble का वो exactly हमको क्या बोलता है हम उसके बारे में पढ़ेंगे text of the preamble we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizens यानि की हर एक citizen के लिए किया गया है यह preamble जो constitution है वो बना है यह हमको preamble बोलता है justice, social, economic and political यानि justice का मतलब क्या होता है हम यहाँ पर बात कर रहे है liberty of thought liberty यानि की हमको freedom है किस चीज़ के लिए freedom of thought सोचने के लिए expression यानि express करने के लिए belief और faith and worship यानि आप अगर किसी भी religion को belong करते हो caste और culture को belong करते हो तो आपकी जो श्रद्धा बनी रहेगी हम उसको आपको उसके लिए क्या देते है freedom देते है status and opportunity की अगर हम बात करें तो हम equal treatment देते है चाहे rich हो चाहे poor हो opportunities जो होगी इनके लिए वो भी क्या होगी equal होगी and to promote among them all fraternity और सब के अंदर हमको fraternity को promote करना है fraternity का मतलब होता है assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation यानि की dignity यानि की respect जो है हम अशौर करते है हर एक individual को मिलेगी irrespective चाहे आप किसी भी caste, creed, culture, religion को belong करो dignity जो है इज़त जो हो हर एक individual को मिलेगी उसी के साथ-साथ nation के integration के बारे में unite कर के बारे unite जो है वो भी हमको करके रखना है अपने nation को एकता जो है वो हमको क्या करनी है बनाए रखनी है इना constituent assembly this 26th day of November 1949 यानि इस दिन हम लोग ने क्या accept किया है we do hereby adopt enact यानि कि उसको implement कर रहे है and give to ourselves और अपने देश को हम दे रहे है वो क्या दे रहे है वो सोप रहे है हम अपना सम्विधान the 42nd amendment act of 1976 बचो amendment का मतलब होता है changes यानि कि कोई भी अगर law या rules and regulation उस वक्त जिसने frame किया होगा उन्होंने उस वक्त की situation को mind में रखते हुए frame किया था अब amendment का मतलब होता है अगर हम चाहे तो किसी law में किसी act के अंदर क्या कर सकते है changes ला सकते है उसको amend करना बोलते है change करना बोलते है तो 42nd amendment act of 1976 has inserted the word socialist, secular and integrity तो 42nd amendment act 1976 के तहट क्या बोला गया है यह 3 words है जो कि हमारे constitution के अंदर क्या किये गए है add किये गए है जो कि है socialist, secular and integrity in the preamble जो कि हमारे preamble में क्या किये गए है add किये गए है इसका detail में meaning हम लोग और आगे पढ़ने वाले है बच्चों next statement है that is implications of the preamble अब इसमें implications क्या हो सकते है proclaims that it is the result of deliberate efforts of the representative of the people of India यानि की यह हमको बताता है हमारा preamble जिनोंने बनाया है वो इंडिया के representative रहे है जो इंडिया को represent कर रहे थे उन्होंने काफी जादे efforts दाले है इस constitution को बनाने के लिए उसी के साथ साथ इस preamble को form करने के लिए states the objectives and goals of the state यानि की state के goals and objectives भी हमको बताते है emphasizes the ultimate sovereignty of the people ultimate sovereignty का मतलब उठा है independence यानि की freedom की बात चल दी है यहाँ पर तो लोगों को क्या मिला है देश को ही आजादी नहीं मिले देश के साथ साथ लोगों को भी क्या मिली है आजादी मिली है अब हम पढ़ेंगे हमारे preamble का meaning meaning of the preamble we the people of India तो we the people of India हमको absolutely और एकदम clearly क्या चीज़ बताता है that the sole source from which the constitution emerges is the people of India यानि की constitution जो बना है वो किस से बना है लोगों से बना है कौन से लोगों से बना है जो इंडिया के लोग है जो citizens है इन सब को मिला कर constitution बन रहा है इसलिए हम लोग बोलते हैं we the people of India it declares the ultimate sovereignty of the people यानि की sovereignty का मतलब होता है आजादी की बात कर रहा है हर एक इंसान की जो हमारे country में है हर एक citizen की the preamble proclaims to constitute India into a sovereign socialist democratic republic these words are very significant significant का मतलब होता है यह जो words दिये है बच्चों वो बहुत ही जादा important है क्यों बहुत जादा important है पहले हम उसका meaning देखेंगे क्या है sovereignty या sovereign का मतलब क्या होता है यहाँ पर इंडिया acquired her independence on August 15th 1947 यानि इस दिन क्या हुआ है इंडिया को उसका independence मिला है आजादी मिली है it is no more a dependency of the British Empire it is free to take its own decision independence मिल जाना उसका मतलब यह है कि Britishers से हमको आजादी मिल गई है तो अब हमारे जो भी decisions होंगे हमारे country के लिए वो हम खुद लेंगे अब हमको Britishers पर depend होने की जरूरत नहीं है क्योंकि उन्हीं से हमको क्या मिला है independence मिला है आजादी मिली है तो basically अब इंडिया अपने decisions जो है वो खुद लेने के काबिल है इसलिए हम बोल रहे है उसको इंडिया is a sovereign state नेक्स जो बोल रहा है socialist जैसे जैसे अभी हम लोग ने देखा है आगे 47 Second Amendment Act 1976 के तहत ये वर्ड को क्या किया गया है प्रेंबल में include किया गया है It envisages the goal of a welfare state and establishment of a socialistic pattern of the society जिसका मतलब होता है equitable distribution of income and wealth यानि equal distribution होगा income और wealth का society में society के लोगों के लिए It is the responsibility of the state to take care of a people through various means और ये जो responsibility जो है वो state की है हर एक state की कि वो क्या करें responsibility ले जिम्मेदारी ले अपने अपने लोगों के लिए socialist का मतलब होता है welfare state जहाँ पर equal distribution होगा equitable distribution होगा of income and wealth equitable का मतलब होता है equity का मतलब होता है जो जिस तरीकी की चीज़ों को deserve करता है उनको वो चीज़े देना जैसे बहुत ज़्यादा रिच है तो आप उसको और ज़्यादा पैसे देकर रिच नहीं करोगे लेकिन हा जो middle class है या जो गरीब है वहाँ पर अगर ज़्यादा जरूरत है तो आप अपनी distribution है income and wealth की आप उनके लिए क्या करोगे spend करोगे next आता है हमारा secular it means equal respect for all religions secular का simple सा meaning है की हर एक religion को equal respect देना this is also inserted by 42nd amendment it clearly spells out the concept of secularism which was important in the constitution secular state means two things secular state जो है उसका दो मतलब होता है state gives equal protection to all religions यानि की सारे religion को equal protection बिलना चाहिए state does not itself uphold any particular religion as the state religion यानि कि किसी भी state को ये नहीं बोला गया है कि आप अपना specific religion follow करो लेकिन आपके पास अगर बहुत सारे लोग है अलग-अलग religion के तो हर एक religion के लोगों की protection जो है वो state की जिम्मेदारी हो जाती है it means equal respect for all religions religion is a matter of personal practice अब religion जो है वो personal practice होगी जिस-जिस religion के लोग है उनकी अपनी personal practice होगी उनकी अपनी worships होगी तो आप किसी के बीच में interference नहीं कर सकते हो it does not have any role in public life public life में उसका कोई role नहीं होता है freedom of religion is guaranteed in articles 25 to 29 freedom of religion यानि कि आप जो religion में हो आपको पुरा freedom है आप जिस तरीके से worship करना चाहते हो आपको उस चीज का freedom है आपको अपने festivals को मनाने का freedom है कौन से articles में दिया हुआ है article 25 से लेकर 29 तक में freedom of religion के बारे में दिया है of the constitution next जो term है वो है democratic this term is used to mean political, economic and social democracy in its narrow sense it means that there will be representative and responsible system of government तो यानि कि यहाँ पर हमने democracy का मतलब हमेशा सुना है government के बारे में हमेशा सुना है to the people, for the people and by the people तो कुछ representatives होंगे और एक responsible system बनाया जाएगा government का जो कि लोगों के लिए होगा next है republic it means that the head of the state यानि president will be periodically elected by the people यानि कि president जो है वो क्या होगा वो elect होकर आएगा लोगों से यानि लोग जो है हम जो है वो क्या करेंगे president को elect करके लाएंगे citizens partnership in the affairs of the state is ensured और इसी के साथ-साथ citizens जो है उनके भी partnership क्या है ensure की गई है यहाँ पर republic का मतलब बच्चों वापिस से बताती हूँ head of the state यानि हमारी country का जो head होगा जिसको हम president बूलते है लोग उनको select करके लेकर आएंगे vote देकर उनको president जो है वो बनाया जाएगा और इसी के साथ-साथ citizens partnership in the affairs of the state is ensured तो जितने partnership होगी citizen के साथ में उनकी भी क्या है यहाँ पर उनके इन जो भी मुद्दे होंगे उसके अंदर उनका भी जो है वो अपना opinion form हो सकता है next है political justice political justice it gives universal adult franchise that means equal opportunity to all citizens and protection of minority it means having equal opportunity to access power no one will be artificially deprived from acquiring power universal adult franchise का मतलब यह भी होता है बच्चो जो की adults जिनको बोला जाता है जो 18 प्लस होता है उनको vote का जो है वो rights जो है वो वोटिंग के लिए होता है equal opportunity मिलेगी सारे ही citizens को और minority जो country में जिस किसी भी religion के लोग होंगे यानि minorities जो होंगे उनको भी protection मिलेगा it means having equal opportunity to access power यानि equal opportunity होगी हर एक चीज़ के लिए no one will be artificially deprived from acquiring power यानि कि power से किसी को भी दूर नहीं रखा जा सकता है हर किसी को equal opportunity power में आने के लिए मिलेगी economic justice political justice is meaningless without economic justice it stands for removal of poverty यानि कि political justice तब तक उसका कोई meaning नहीं बनता है या useless है अगर country में economically कोई justice नहीं मिला है जिसका मतलब होता है poverty को हमको क्या करना है खतम करना है it means that everyone must have sufficient opportunity to earn daily bread and satisfy basic needs there should be sufficiency for all before there is luxury for any यानि कि यहाँ पर बोला जा रहा है हर किसी को sufficient opportunity मिलनी चाहिए अपने daily bread butter को earn करने की तो basically जो हमारी basic meals होते है वो earn करने के लिए सबको opportunity मिलनी चाहिए हम यहाँ पर important sentence है उसके उपर focus करेंगे there should be sufficiency for all यानि जरूरत हर किसी की पूरी हो जानी चाहिए before there is luxury for all हम luxurious items लेकर क्या करेंगे अगर हमारे पास खाने पीने की ही आर्थिक वेवस्ता नहीं है तो that is the reason बोला जा रहा है sufficient opportunity हर किसी के लिए होने चाहिए सिर्फ luxury देकर कोई मतलब नहीं अगर उनके पास sufficient opportunity नहीं है तो social justice it stands for a welfare state it aims at setting up of a society where there is equal social status for all and there is no discrimination on any ground यानि कि social status भी सबको society में equal मिल रहा है और किसी तरीके का discrimination जो है वो किसी grounds पर नहीं हो रहा है discriminate का मतलब होता है भेगभाव करना तो यहां पर basically discrimination लोगों के बीच में आप नहीं कर रहे हो socially उनको equal opportunity or status जो है वो आप दे रहे हो next आता है हमारा liberty जिसका मतलब होता है freedom each individual will be free from arbitrary restraints on his freedom in positive sense it means that individual has freedom of thought belief expression faith and worship this is guaranteed by part 3 of the constitution which deals with fundamental rights it is guaranteed in article 19 to 22 of the constitution so basically liberty आपको किस चीज में मिल रही है liberty of thought आपकी सोच के लिए मिल रही है आपके belief आपके faith के लिए मिलती है worship के लिए मिलती है आप अपने आपको express करते हो अपने opinions को उसके लिए भी आपको freedom मिलता है this is guaranteed by part 3 of the constitution और कौन से articles में mention किया है हमारे liberty के बार में article 19 से लेके 22 तक के अंदर हमको बताया गया है liberty of thought beliefs faith and worship के बारे में equality this does not mean identity of treatment but it means equality of status and opportunity तो equality का मतलब यहाँ पर बोल रहा है treatment की बात नहीं कर रहे हैं हम लोगों को किस तरीके से treat किया जाएं यहाँ पर हम बात कर रहे है statuses की और यहाँ पर हम बात कर रहे है opportunities की जो हमने अपने citizens के लिए रखी है तो यह जो है guarantee दिया है कौन से articles के अंदर articles 14 से लेके 18 के अंदर हमको जो है वो equality के बारे में बताया गया है status और opportunities के उपर next आता है हमारा fraternity it would bring about unity and integrity तो यहाँ पर हमारी बात जो है वो हो रही है unity और integrity के उपर यानि एकता की बात हो रही है spirit of brotherhood is essential यानि भाईचारे की जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमारी country को in a country like India there are many disruptive forces disruptive forces का मत्ता है ऐसे बहुत सारे लोग है ऐसी बहुत सारे चंस्ता है जो on the basis of caste religion क्या करना चाहती है हमारे country के unity को तोड़ना चाहती है in order to make democracy successful in such a society there is a special need for unity और ऐसे society में ऐसे democratic country में हमको किस चीज की सबसे ज़रूरत है unity यानि को बनाय रखने की ज़्यादा जरूरत है next is dignity of the individual it is essential for attaining democracy as a way of life basically dignity बच्चों जैसे मैंने बताया था आपको हर एक individual society में उसको चाहिए कि recognition मिले उसको recognized हो यानि उसको सराह जाए उसी के साथ उसकी जो है respect भी उसको मिले that is basically all about dignity of the individual this is maintained only in democratic government यह जो चीज़े वो से फ़से डेमोक्राटिक government में ही हो सकती है जहाँ पर आपको freedom मिलता है freedom of thoughts and expression, belief and faith नहीं तो ऐसे भी governments है जहाँ पर communist party अगर होती है तो वहाँ पर human being को sub human level पर लेकर आया जाता यानि इनसानों को इनसानों की तरह भी treat नहीं किया जाता है तो basically जब हम बात करते है dignity of the individual की यहाँ पर हम बात कर रहे है उसके respect के बारे में उसकी इज़त के बारे में which is essential for a government to run अगर कोई government है उसको चलना है तो उसको हर एक individual की respect करते हुए ही आगे बढ़ना पड़ेगा otherwise अगर आप सब human level के उपर लेकर आकर उसको treat करोगे definitely the citizens will not be happy with you so that is all about the preamble यह हमने जो हमारा introductory note था preamble बच्चों उसके बार में पड़ा है next जो हमारा topic आने वाला है structure of the constitution थोड़ा सा यह legal pat आने वाला है इसके अंदर जो हमको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि इसके अंदर सबसे ज़्यादा आपको objective questions आने के chances होते हैं तो next lecture जो होगा हमारा structure of the constitution पे होगा till then state you into our lectures thank you very much